गांव चलकोई बनीरोतान की 25 वर्षीय विवाहिता को दहेज और काला रंग होने का ताना देकर घर से निकाला, महिला थाने में मुकदमा दर्ज। Churu के गांव चलकोई बनीरोतान में 25 वर्षीय विवाहिता को कम दहेज और काला रंग होने का ताना देकर ससुराल से निकाल दिया गया। विवाहिता ने पति सहित ससुराल पक्ष के लोगों के खिलाफ महिला थाने में मुकदमा दर्ज करवाया है। महिला थाना पुलिस ने आईपीसी की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर बुधवार को जांच शुरू कर दी। महिला थाने के हेड कांस्टेबल भागीरथ सिंह ने बुधवार को बताया कि गांव चलकोई बनीरोतान की 25 वर्षीय विवाहिता ने मुकदमा दर्ज करवाया कि फरवरी 2022 में उसकी शादी झुंझुनू जिले के खिरोड़ गांव में हुई थी। शादी के वक्त बोलेरो गाड़ी की मांग को लेकर उसके ससुराल वाले अड़ गए। आर्थिक तंगी का हवाला देकर उसके पिता ने आइंदा मांग पूरी करने की बात कही, जिसके बाद वह ससुराल चली गई। ससुराल में पति सहित ससुराल पक्ष के लोग उसे दहेज के लिए तंग परेशान करने लगे और उसके काला रंग होने को लेकर ताना भी देते। उसकी सास कहती कि उसके बेटे को जींस टॉप पहनने वाली लड़की मिल रही है, वह उससे शादी करेगा। परिवाद में बताया गया कि विवाहिता को कुछ समय पहले धक्का देकर ससुराल से निकाल दिया गया। बहरहाल महिला थाना पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है।